दुमका जिले के जरमुंडी प्रखंड के सुदूर ग्रामीण आदिवासी क्षेत्र में स्थित उत्क्रमित मध्य विद्यालय डुमरथर में श्री अन्न जागरूकता कार्यक्रम किया गया। विद्यालय में मड़ुआ की खेती करके विद्यार्थियों एवं ग्रामीणों को सुपर फ़ूड के उत्पादन के बारे में जागरूक किया गया। विद्यार्थियों एवं समुदाय के लोगों को इसके लगाने की विधि एवं उत्पादन के बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए विद्यालय परिसर में मड़ुआ को लगाया गया है। विद्यालय में लगाए गए मिलेट्स की लहलहाती फ़सल को देखकर विद्यार्थी एवं समुदाय के लोग काफ़ी उत्साहित होकर जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। इस मौके पर विद्यालय के प्रधानाध्यापक डॉक्टर सपन कुमार ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है, जिसमें ज्वार, बाजरा, मड़ुआ, कंगनी, कुटकी, कोदो, चीना आदि मिलेट्स के रूप में जाना जाता है, जिसे भविष्य का अन्य भी कहा जाता है। उन्होंने कहा कि श्री एन अपनाओ देश निरोगी बनाओ। निरोग रहने के लिए मिलेट्स का उपयोग काफ़ी लाभदायक होता है। पहले के लोग मोटा अनाज उपयोग करते थे तो कम बीमार पड़ते थे। उन्होंने कहा कि 1960 के दशक में हरित क्रांति के नाम पर परंपरागत मोटे अनाज को भोजन से हटा दिया गया और इसके जगह पर गेहूँ और चावल को बढ़ावा दिया गया। विद्यालय के विद्यार्थियों एवं समुदाय के लोगों को मिलेट्स के बारे में बताते हुए कहा कि झारखंड प्रदेश में लगातार मानसून में वर्षा कम हो रही है। इस स्थिति में झारखंड की धरती में श्री अन्न मिलेट्स का उत्पादन भी काफ़ी संभावना है। मोटे अनाज मिलेट्स में कम पानी और कम खर्च में इसका उत्पादन किया जा सकता है। साथ ही मोटे अनाज की फ़सल को उगाने में किसी भी प्रकार का रासायनिक उर्वरक तथा कीटनाशक का प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं होती है। साथ ही इसके अवशेष का भी पशुओं के चारा के रूप में उपयोग किया जाता है, जिससे पर्यावरण प्रदूषण की समस्या नहीं होती। गेहूँ के अवशेष पड़ली से पर्यावरण प्रदूषण काफ़ी होता है। दिल्ली में इसका असर सबसे अधिक देखने को मिलता है। उन्होंने कहा कि मोटे अनाज को यूनिटी बूस्टर के रूप में भी कोरोना काल के बाद जाना जाता है। इसे सुपर फ़ूड भी कहा जाता है। मोटे अनाज में calcium, iron, zinc, phosphorus, magnesium, potassium, fibre, विटामिन आदि भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इससे थायराइड की समस्या, uric acid, kidney, liver, lipid रोग, अग्नाशय से संबंधित रोग, गैस, कब्ज से मुक्ति मिलती है। उन्होंने कहा कि यह गेहूँ और चावल से बेहतर अनाज होता है। इसका उपयोग 60 के दशक के पूर्व भारत के घर घर में किया जाता था। बचपन में दादी और माँ के हाथों मोटे अनाज मिलेट्स खाने को मिलता था, लेकिन वर्तमान स्थिति में खेतों से गायब होने के साथ थाली से भी गायब हो गया है। विद्यालय के विद्यार्थियों एवं समुदाय के लोगों ने ग्रामीण क्षेत्र में मिलेट्स के बारे में और भी अधिक जागरूकता लाने की बातें कही और अपने अपने खेतों में इसे उगाने का संकल्प लिया। श्री अन्न मोटे अनाज की जागरूकता के लिए भारत सरकार द्वारा भी विभिन्न माध्यमों से जागरूकता फैलाई जा रही है। साथ ही झारखंड सरकार द्वारा राज्य के सभी सरकारी विद्यालय में भी मड़ुआ के लड्डू का उपयोग शुरू किया गया है।
झारखंड प्रदेश के दुमका जिला का यह उत्क्रमित मध्य विद्यालय डुमरथर है। डुमरथर विद्यालय के बाहरी परिसर में आज हम अपने विद्यालय के विद्यार्थियों के साथ हैं। आपको हम बताना चाहते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स year, international मिलेट्स years इस बार घोषित किया गया है 2023 को। उसी के तहत हम अपने बच्चों को, अपने समुदाय के लोगों को मिलेट्स के बारे में, श्री अन्न के बारे में, मोटे अनाज के बारे में जागरूक करने के लिए कई कार्यक्रमों का यहाँ लगातार आयोजन किए हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ यह है कि इस क्षेत्र में पानी बहुत कम पड़ता है, वर्षा से यहाँ खेती निर्भर है और वर्षा नहीं होने के कारण किसानों को काफ़ी समस्याएं होती है। और आपको बताना चाहते हैं कि ये मिलेट्स जो मोटा अनाज है, ये कम पानी में भी होता है। ये काफ़ी इसमें पौष्टिक पौष्टिक है, इसमें कई बीमारियों का इलाज है, इसमें कैल्शियम है, फाइबर है, विटामिन है, कई रोगों का भी इसमें इलाज है। हम आपको बताना चाहते हैं किडनी, लीवर, गैस, कब्ज, कई तरह का अग्नाशय से संबंधित जितने तरह का रोग है, इससे इलाज होता है। हरित क्रांति जब देश में आया 1960 के दशक में, निश्चित तौर पर उस समय गेहूं जो पूरे देश में आया तो हमारी थाली से मिलेट्स गायब हो गया। हमारे दादा, हमारी दादी इसको खिलाती थी, हम लोग को थाली में वो परोसी है, दी है। पुनः जो है हम बच्चों को बताने के लिए अपने विद्यालय के परिसर में आपको दिखाना चाहते हैं कि आज बच्चों को हम बताए भी हैं, यहाँ लगाए भी हैं। ये मड़ुआ की खेती है और बच्चे इसको जाने हैं और समुदाय के लोगों ने भी इसे एक्सेप्ट किया है और यहाँ अपने खेतों में पुनः इसको लगाने के लिए ये लोग फिर से शुरू हुए हैं। तो निश्चित तौर पर कम पानी में भी इसकी खेती हो सकती है, उसका इसका काफ़ी लाभ है और इससे हमारे बच्चे यहाँ जागरूक होकर के अपने माता पिता को, अपने गांव में, अपने पोषक क्षेत्र के अपने किसानों को भी, अपने दादा दादी को भी बताने के लिए ये जा रहे हैं और इससे काफ़ी फायदा होगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि ये श्री अन्न का उपयोग अब विद्यालय में भी हमारी सरकार, झारखंड सरकार द्वारा भी हमारा जो एमडीएम का मेनू है, इसमें भी इसे शामिल करने का प्रस्ताव आया है और हम अपने विद्यालय में मड़ुआ से लड्डू बना करके इसे खिलाने के लिए हम भी प्रयास शुरू किए हैं। तो निश्चित तौर पर यह श्री अन्न के बारे में लोगों का लोग काफ़ी जागरूक हुए हैं। डॉक्टर सपन कुमार, प्रधानाध्यापक, उत्क्रमित मध्य विद्यालय डुमरथर।
जुनून आगे बढ़ने का, जुनून कुछ करने का, सोच हर किसी से जुड़ने की, ऊंचाइयां उम्मीदों की, मजबूत आधार जो कीर्तिमान बना दे, एक ऐसा स्कूल जिसे देख बच्चे कहते हैं।
Plus two Green Mount Academy.
Admission open, hurry up. Plus two Green Mount Academy Dumka. Mobile number nine four three one five four nine two zero four.